हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का मेरे YouTube channel पे हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे dearness allowance यानी कि महंगाई भत्ते के बारे में। महंगाई भत्ता क्या होता है और ये कब कब दिया जाता है, मिनिमम कितना percentage ये दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे YouTube channel पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको मेरे द्वारा अपलोड की जा रही वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को शुरू। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य पे हर जगह महंगाई भत्ता अपने कर्मचारियों के लिए दिया। हिमाचल की बात करें तो माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय श्री जयराम ठाकुर जी के द्वारा मंडी में यह ध्वजारोहण के बाद यह घोषणा की गई कि सरकारी कर्मचारियों का महंगाई भत्ता छह फीसदी बढ़ा दिया गया है। इससे पहले महंगाई भत्ता एक सौ तिरपन प्रतिशत दिया जाता था, अब ये एक सौ उनसठ प्रतिशत हो जाएगा और यह एक जुलाई 2021 से दे रहेगा। आइए समझते हैं ये DA होता क्या है। तो DA को हम अब बेसिक बात करें तो मतलब dearness allowance को महंगाई भत्ता कहा जाता है। इसकी शुरुआत की बात करें तो पहली बार उन्नीस सौ बहत्तर में महंगाई भत्ता दिया गया था सरकारी कर्मचारियों को। हालांकि स्वतंत्रता से पहले भी इस प्रकार का भत्ता दिया जाता था, परंतु वहां पे dearness फूड allowance उसे कहा जाता था। उस वक्त सरकारी कर्मचारी होती उनके भोजन के प्रावधान के लिए इस प्रकार का भत्ता दिया जाता था। चलिए तो अब हम बात करें महंगाई भत्ता क्यों दिया जाता है। सरकार अपने कर्मचारियों को महंगाई से बचाने के लिए और उनके जो जीवन स्तर है उसमें किसी प्रकार की कमी ना आए उसको बनाए रखने के लिए महंगाई भत्ता समय समय पर दिया जाता है। साल में महंगाई भत्ता दो किस्तों में दिया जाता है, एक जनवरी में दिया जाता है और दूसरा जुलाई में दिया जाता है, परंतु कभी-कभी इकट्ठे भी दिया जाता है। तो मिनिमम दो बा-, बार इस महंगाई भत्ते को दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि महंगाई भत्ता लगभग चार प्रतिशत दिया जाता है, परंतु ऐसा नहीं है, सरकार इसे बढ़ा या घटा भी सकती है। तो अगर हम बात करें इसके अधिकार की, क्या हम हमें महंगाई भत्ता मिलेगा ही मिलेगा, क्या employees का अधिकार है? तो यहाँ पे इस बात पे मैं ये कहना चाहता हूं कि महंगाई भत्ता सरकार की सरकार पर निर्भर रहता है। वैसे तो महंगाई भत्ता जैसा कि मैंने बताया कि सरकार को देना ही होता है साल में दो बार, परंतु कई बार देश में आर्थिक स्थिति या प्रदेश में आर्थिक संकट आने के कारण जो है महंगाई भत्ता सीज किया जाता है या फिर हेल्ड किया जाता है कुछ समय के लिए। जैसे स्थिति सामान्य हो जाती है तो उस स्थिति में DA जो है जारी किया जाता है। जैसा कि अभी आप जानते हो, माननीय प्रधानमंत्री ने एकदम ही ग्यारह प्रतिशत DA बढ़ा दिया, या इसलिए बढ़ा दिया क्योंकि तीन, पिछली तीन किस्तें का DA केंद्रीय कर्मचारी को नहीं मिला था, इसलिए एक ही बार जो है ग्यारह प्रतिशत ये बढ़ा दिया गया है और वो भी जुलाई दो हज़ार इक्कीस से अब दे रहेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि महंगाई भत्ता किस पैरामीटर पे दिया जाता है। DA की गणना कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या फिर सीपीआई के आधार पर तय होता है। ये कैसे होता है? इसका जो फार्मूला है वो है पिछले 12 महीनों का सीपीआई का औसत और उसको भाग दिया जाता है एक सौ पंद्रह दशमलव सात छह से। अब जितना आएगा उसे भी एक सौ पंद्रह पॉइंट सात छह से भाग दिया जाता है। अब उसके बाद जो अंक आएगा उसको जो है 100 से गुना किया जाता है, वो उस प्रकार से आपका महंगाई भत्ता तय किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।